Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Farah's Zaika. और आज हम एक बहुत ही अवेटेड डिश बनाने जा रहे हैं जिसका नाम है Fish Biryani. ये बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था मुझसे, तो मैं इसकी रेसिपी लेके आई हूँ जो बहुत ही सिंपल है। इसमें बिल्कुल भी आप लोगों को इजी मेथड से बना बता रही हूँ मैं। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हम फ़िश का मैरिनेशन प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी फ़िश ले ली है जिसके क्लोज टू पाँच बड़े पीसेस है। सुरमाई फ़िश है ये, किंग फ़िश, जिसको हमने वॉश करके अच्छी तरह से रख लिया है और उसका पानी भी ड्रेन कर लिया है। यहाँ पर मैं मैरिनेशन के लिए one tablespoon ginger garlic paste लिया है, दो teaspoon Kashmiri red chilli powder डाल रही हूँ और इसके साथ ही मैं दो टीस्पून धनिया पाउडर भी डाल रही हूँ। ये मैरिनेशन ज़्यादा है क्योंकि हम इसको लगाएंगे भी और फिर मसाला बनाने में भी इसको यूज़ करेंगे। तो हम मैं इसको बताती हूँ आपको कैसे बनाना है। और मैंने सॉल्ट डाला है, नमक टेस्ट के हिसाब से ऐड करें, और वन फोर्थ टीस्पून मैंने टर्मरिक पाउडर ऐड किया है। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक आ, मतलब एक नींबू का जूस समझ लीजिए, या एक tablespoon of lime juice add कर रही हूँ इसमें मैं। लाइम जूस ऐड करने से फ़िश थोड़ी सी हार्ड भी हो जाती है, तो मतलब वो टूटने का डर नहीं रहता है और अच्छे से सारे मसाले उसमें एब्जॉर्ब हो जाते हैं। इन सबको हम एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे और उसके लिए हम यहाँ पर थोड़ा सा वाटर ऐड कर रहे हैं ताकि एक अच्छा सा पेस्ट के फॉर्म में आ जाए वो। ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ही पानी ऐड किया है, समझ लीजिए दो तीन टेबलस्पून जितना वाटर मैंने ऐड किया है। और इसके बाद ये देखिए आप कि कैसी इसकी कंसिस्टेंसी हो गई है। इसको मैं अच्छी तरह से सारे पीसेस को मसाले के साथ कोट कर लूँगी। अच्छे से आपको जेंटली इसको रब कर देना है मसाले को ताकि ये अंदर तक इसके फ्लेवर्स आ जाए। और ये हाफ़ ही मसाला यूज़ होगा, हाफ़ मसाला हम साइड पे रख देंगे, जो हम उसकी थोड़ी सी जो ग्रेवी या मसाला बनाएंगे उसके लिए हम इसको रखेंगे। जब हम लेयरिंग करेंगे मैं आपको बताऊंगी। तो ये मैं सारे पीसेस पे अच्छी तरह से जेंटली अपने हाथों से रब करते हुए इसको लगा लीजिए और इसको हम मैरिनेट करने रख देंगे for close to half an hour, आपके पास जितना टाइम हो। ये देख सकते हैं आप, मैंने सारे पीसेस को अच्छे से कोट करके लगा कर रख दिया है। हाफ एन आवर के बाद यहाँ पर मैंने ले लिए है ये पीसेस, मैंने रेफ्रिजरेट किया था, आप चाहे तो बाहर भी रख सकते हैं। और पैन में मैंने एक आ, एक कप या हाफ कप ऑयल ले लीजिए, वही ऑयल हम आगे भी यूज़ करेंगे। ये मैंने मीडियम फ्लेम पर फ़िश को नॉन स्टिक पैन में मैं फ्राई कर रही हूँ। आप जो रिमेनिंग मसाला है उसको साइड कर लीजिए।
और ये एक साइड पे हमने फाइव मिनट्स के लिए फ़िश को फ्राई करने रखा था ऑन मीडियम हीट। आप देख सकते हैं मसाला भी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। और इसको हम सारे पीसेस को ऐसे टर्न कर लेंगे अभी। और दूसरी साइड पर भी हम close to five to seven minutes तक कुक करेंगे। दोनों साइड्स जब कुक हो जाए तो हम इन पीसेस को एक अलग से बोल में या किसी प्लेट में आप निकाल लीजिए। और वो ऑयल को हमें डिस्कार्ड नहीं करना है, हम उसी ऑयल को यूज़ करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से गोल्डन कलर हो गया है हमारी फ़िश का। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मुझे। अभी हम यहाँ पर जैसी हमारी फ़िश फ्राई हो गई, हमने यहाँ पर पानी रख दिया है बॉईल होने के लिए, जिसमें हम, मैंने तेज़ पत्ते डाल दिए हैं, बे लीव्स जिसको कहते हैं। और यहाँ पर मैंने दो इलायची डाली है। नमक मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि ये पानी हम फेंक देने वाले हैं, ड्रेन कर देंगे। ये राइस बॉईल करने के लिए मैंने रखा है पानी। और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ टू जो बॉटल का कवर होता है उसके टू कैप्स ऑफ विनेगर डाल रही हूँ। इससे आपके राइस वाइट बनेंगे और आपका पतीला भी काला नहीं होगा। मैंने यहाँ पर close to 250 grams of basmati rice लिया है, जिसको हमने अच्छी तरह से वॉश करके मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के रखा था। और ये चावल जैसे बॉईल होने लगेगा तब तक हम हमारा मसाला भून लेंगे। तो मैंने उसी ऑयल को गर्म होने रखा है, उसमें मैंने एक तेज़पत्ते के दो टुकड़े करके डाले हैं और उसी के साथ मैंने एक लार्ज प्याज, एक बड़ा प्याज, लार्ज अनियन को चॉप करके डाला था, डाला है और इसको हम अच्छी तरह से सौटे कर लेंगे। और इसी के साथ हम बाकी जो मसाला हमने साइड करके रखा था वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। वो मसाला ऐड हो चुका है बट मेरे कैमरा बंद हो गया था इसलिए नहीं कैप्चर हुआ है। आप उस मसाले के बाद इसमें मैंने दो टमाटो की प्यूरी ऐड की है और नमक ऐड किया है और हम इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। मसाला अगर आपका बहुत ड्राई है, आप थोड़ा सा वाटर ऐड करके उसको भूनें। ये देखिए इतनी अच्छी ग्रेवी हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसको मैंने फाइव टू सेवन मिनट्स तक भुना है अच्छी तरीके से। जब तक हमारा ऑयल सेपरेट होके ऐसा थिक ग्रेवी ना बन जाए तब तक हमको इसको कुक करना है। यहाँ पर मैंने एक हैवी बॉटम का पतीला ले लिया है जिसमें मैं थोड़ा सा ऑयल ड्रिजल कर रही हूँ। अगर आपको लगता है कि आपका ऑयल फ़िश फ्राई होने के बाद थोड़ा ज़्यादा है तो पहले ही आप निकाल कर वही ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ये ऑयल इसलिए ऐड कर रही हूँ ताकि हमारे चावल नीचे नहीं चिपके। चावल हमने 80 टू 90 परसेंट कुक करके ड्रेन कर लिया था और उसी राइस को मैंने एक लेयर में बिछा रही हूँ नीचे। ये हम लेयर वाली बिरयानी बना रहे हैं जो बहुत ही अच्छी बनती है, इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आती है।
आप राइस देख सकते हैं कितने अच्छे और खिले खिले बने हैं हमारे। उसके बाद जो हमने मसाला बनाया था अभी, उस मसाले को मैं एक एक टेबलस्पून मसाला एक लेयर बिछा लेयर की तरह बिछा रही हूँ। इस पर हम थोड़ा सा कोरिएंडर गार्निश करेंगे और उसके बाद हम और एक लेयर या और एक तय लगाएंगे राइस की। और मैं ये नॉर्मल वाला बासमती यूज़ कर रही हूँ जो नॉर्मली आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर्स पे मिल जाता है। ये कोई भी ब्रांड का नहीं है बासमती राइस, ये नॉर्मल बासमती राइस है जो लूज़ मिलता है। ये मैंने और एक लेयर लगाई और उसके ऊपर मैं फिर से एक लेयर डाल रही हूँ। जब मैं आपको बिरयानी निकाल कर दिखाऊंगी आप देखेंगे इसका कलर इतना खूबसूरत आता है, क्योंकि इसमें हम कोई कलर, कोई हमने और कुछ नहीं ऐड किया है। इसमें जो हमारे घर के मसाले हैं हम सिर्फ वही ऐड कर रहे हैं, कोई स्टोर बॉट मसाला इसमें नहीं डाला है हमने। ये और एक तह लगा दी मैंने राइस की। जो हमारे मसाले में जो ऑयल है और जो मसाले हैं वही नीचे तक पूरे सीपिन होंगे और पूरी हमारी बिरयानी में वो महक आएगी, क्योंकि हमने वही फ़िश ऑयल यूज़ किया था जिसमें हमने फ़िश फ्राई की थी। तो ये हमने और एक लेयर लगा दी, इस पे हम और मसाला डालेंगे। और ये मसाले वाला लेयरिंग करने से हमारे राइस भी थोड़े से मॉइस्ट हो जाते हैं, तो ड्राई ड्राई सूखे सूखे नहीं लगते हैं, तो वो खाने में भी बहुत मज़ा आता है। इसके बाद ये जो हमने लेयर लगा दी है, इसके बाद हम इस पर फ़िश ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई करके रखी थी। हम फ़िश बीच के लेयर्स में नहीं डाल रहे हैं, हम सबसे ऊपर के लेयर में डालेंगे फ़िश, क्योंकि हम ये नहीं चाहते कि हमारी फ़िश ऑलरेडी कुक्ड है, कच्ची नहीं है, तो हमें इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है, क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा स्टीम कैप्चर होती है, तो हमने इसे ऊपर ही रखना है। और हमको इस बिरयानी को ज़्यादा देर कुक नहीं करना है, क्योंकि हमारा मसाला ऑलरेडी कुक्ड है, फ़िश कुक्ड है और राइस भी कुक्ड है, तो हमको इसको सिर्फ एक 10-15 मिनट के लिए दम पे लगाना है। यहाँ पर मैंने कोरिएंडर से गार्निश कर दिया है और इस पर थोड़ी सी ग्रीन चिलीज़ ऐड कर दी है। आप अगर चाहे तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसको दम देने के लिए मैंने यहाँ पर एक हैवी बॉटम का तवा ले लिया है आयरन का, जिसको मैंने गरम रखा है। ये मैं जनरली दम देने के लिए यूज़ करती हूँ। और इसको ढक्कन लगाकर हम यहाँ पर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए, फर्स्ट फाइव मिनट्स आप हाई फ्लेम पर रखें और फिर उसके बाद टेन मिनट्स मीडियम फ्लेम पर रखें। तो फिफ्टीन मिनट्स के बाद मैं आपको ये दिखा रही हूँ। ये देख सकते हैं आप, थोड़ा थोड़ा सा धुआं निकल रहा है, खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। हमारी Fish Biryani रेडी है। मैं इसको देखो आपको सर्व करके मैंने निकाल ली है प्लेट में। आप इसको एंजॉय करें। मेरे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और मुझसे अभी रहा नहीं जा रहा है so I am going and trying this. You please do try this and let me know your feedback. Enjoy करें, keep watching Farah's Zaika, stay tuned until next time. Do take care of your health and do not forget to like, share and subscribe. Bye bye, take care.